सफ़ा नंबर 122 सबक 16 Nai Kahani. नज्म निगार सैयदा फरहत।
हम ना सुनेंगे अब ये कहानी। एक था राजा, एक थी रानी। Nai Kahani हमें सुनाओ, अम्मी हमारा जी बहलाओ। हम ना सुनेंगे शेर का किस्सा, आ जाता है हमको गुस्सा। हम तो सुनेंगे किस्सा ऐसा, एक हो बच्चा अपने जैसा।
सफ़ा नंबर 123।
पार करे वो सात समंदर, सैर करे आकाश पे जाकर। बादल में वो झूला झूले, चाँद सितारों को भी छूले। अम्मी मेरी अच्छी अम्मी, कह दो आज कहानी ऐसी।
नज्म निगार सैयदा फरहत। मश्क, पढ़िए और समझिए।
किस्सा,
कहानी,
आकाश,
आसमान। इन सवालों के जवाब दीजिए। सवाल नंबर एक।
बच्चा कैसी कहानी सुनना चाहता है?
सवाल नंबर दो।
बच्चा Nai Kahani किससे सुनना चाहता है?
सफ़ा नंबर 124। सवाल नंबर तीन।
बच्चे को गुस्सा किस बात पर आता है?
सवाल नंबर चार।
बच्चा कहाँ की सैर करना चाहता है?
सवाल नंबर पाँच।
बच्चा किन चीजों को छूना चाहता है?
खाली जगहों में मुनासिब लफ्ज़ लिखिए।
किस्सा, कहानी, अच्छी, बच्चा, झूला।
एक, नई खाली जगह हमें सुनाओ।
दो, हम ना सुनेंगे शेर का खाली जगह।
तीन, एक हो खाली जगह अपने जैसा।
चार, बादल में वो खाली जगह झूले।
पाँच, अम्मी मेरी खाली जगह अम्मी। दिए हुए लफ्ज़ों के सही हर्फ पर तशदीद लगाकर लिखिए।
अमी,
किस्सा। सफ़ा नंबर 125।
गुस्सा,
बचा।
अच्छी।
नज्म की मदद से हिस्सा अलिफ और बे के सही जोड़ मिलाइए। हिस्सा अलिफ।
हम ना सुनेंगे अब ये कहानी, हम ना सुनेंगे शेर का किस्सा। पार करे वो सात समंदर, बादल में वो झूला झूले। अम्मी मेरी अच्छी अम्मी।
हिस्सा बे, सैर करे आकाश पे जाकर, चाँद सितारों को भी छू ले। कह दो आज कहानी ऐसी, एक था राजा एक थी रानी। आ जाता है हमको गुस्सा। मिसाल सुनकर दिए हुए लफ्जों को बदलकर लिखिए।
मिसाल, बच्चा, बच्चों,
किस्सा,
परिंदा,
सफ़ा नंबर 126। सितारा,
हफ्ता,
हिस्सा। नज्म सुनकर दूसरी लाइन लिखिए।
एक, हम ना सुनेंगे अब ये कहानी, खाली जगह।
दो, खाली जगह। आ जाता है हमको गुस्सा।
तीन, पार करे वो सात समंदर, खाली जगह।
चार, खाली जगह। चाँद सितारों को भी छू ले।
पाँच, अम्मी मेरी अच्छी अम्मी, खाली जगह।
दी हुई तस्वीरों के नाम लिखिए। बबर शेर,
चाँद,
सितारे,
रानी,
बादल।
राजा।
सफ़ा नंबर 127। खुशखत लिखिए।
कहानी,
बहलाना,
आकाश,
समंदर।
झूला।
इस नज्म को याद कीजिए। इसी के साथ ये सबक यहीं पर ख़त्म हुआ।